हेलो विवर्स आज मैं आप लोगों को ब्रोकोली क्या एक सब्ची दिखाऊंगी किसे बनाते हैं भुदी स्वादिष्ट होता है इसमें में ब्रोकोली ले लूंगी तो खुली का यह जो डंठल है इसको भी काटके निकाल दूंगी बाखी जो फूल है इसको भी जाओंगी आलू के साथ तो पहले इसको फूल को अलग करके मुझे पानी में भीगो के रखना है पानी में में थुरा सा नमग भी डाल दूंगी ताकि कोई किरा उड़ा हो तो वो उपर आ जाएगा अलाके अभी फ्रेश ब्रोकोली अभी भी मिल रहा है तो किरा होने का चांसे बहुत ही काम है बाद में इसको में बीच से और एकपाली कर लूँगी अभी इससे पानी में भीगो के रखोंगी पाच मिनिट पानी में भीगो के रख दिया पाच मिनिट के लिए नमक भी मिला दिया इसे आजकाल सबजी बाहर से खरित के लाग के इससे गुनगुना पानी में थुरह सा नमक चालके भीगो के रखना है और मार्केट में मिल भी रहा है एंटी जार्म्स सेनिटाइजर व्याच सेनिटाइजर वह भी यूज़ कर सकते हो तो मैं नमक सही करती हो इसे इदर एक कराई में मैंने सरसोखा तेल एक चामज करम कर लिया इसमें मैं ब्रोकोली को थोड़ा सा प्राइ कर लूँगी तेल मेरा करम हो गया इसमें मैं प्रोकोली बेल फ्राइ करने होंगी कि देखिए कि इसे काटलिया बीच में भी इसे थोड़ा सा चीर देना है क्योंकि ब्रोकोली का फ्लावर तो बहुती साफ्ट होता है बाट इसका जो डेंटल होता है थोड़ा सा हर्ड होता है इसी विज़े से इसे दो टुक्ता करके एक प्लावर को दो टुक्ता करके फिर बीच में से इसे थोड़ा सा चीर देना है इसको में हलका सा फ्राइ करूंगी प्लावर तो इसको में प्लावर तो टुक्ता करके प्लावर तो टुक्ता करके जो लिए। झाल कराई गरम करके इसमें मेतीन चमच ओईल ऐसे डाल दूंगी आप लोग चाहें तो कम ज्यादा यूज़ कर सकते हो इसमें में एक तेश पत्ता डाल दूंगी यहां पर एक पाव ब्रोखुली है एक बड़ा साइज का आलू लिया है मैंने और प्याज लिया है एक बड़ा साइज का प्याज डाल के उसको भी थोड़ा सा प्राई कर लेना है प्याज द्ला लिया है अभी मेज में आलू डाल दूंगे आलू को भी अच्छे तरीके से इसे हीला के प्राई कर लेना है आलू भी यहां पे मैंने बरे बरे टुक्ते करके करता है आप लोग चाहे तो चोटा पीस भी कर सकते हो अभी जो मैंने मसला का पेस्ट बनाया उसमें प्याज दो नसिन छे के लिए अद्रक एक इंच का टुक्रा दाचनी तिन चार एलाज दो लबंग दो हरी मिर्च दो लाल मिर्च दो जीरा अर्धनिया एक चमच लेके इसके इसका वसला बनाया है इसको में इसमें अभी डाल दूंगी आप दो कि यह मसला में ने डाल दिया मसला में तुरा पानी मिला के में ने डाला है इससे क्या होता इसका यह जाता है कि मसला भी जलता रहीं और पक भी जाता अच्छी दिरेगे से एक एक कट्टोरी में थो ऐसा मसला लगा हुआ था उसका भी में ने चामच से निकल के दे दिया आउ कर दो कर दो कर दो कर दो कि दो कालूम भी हो चुका अभी इसमी में स्वाद हमें सान नमग डाल रही हो इसके बाद भी इसमें को प्राई किया हुआ रोकुली मिला देंगी कुका अभी इसमी के बाल रही हो इसमेंगी एसमें वाय शुका अभी इसमें भी इसमें को वाय सल्ग। कर दो कि इसमें मैं भी पानी डाल दूंगी देखें इसको बॉइल होने तक वेट करूंगी कि इसको एक लीट से मैंने ढ़ाग दिया था तो पाच मिमेद बाद दिए पानी भी सूर गया और मेरा प्रपुली का सबजी भी बन गया कि इसमें मैं अभी एक चमच गरम मसला एड़ कर दूंगी और फिर से हीला दूंगी लीटिये लोकली के सबची बिलकुल बन के तयार है वीडियो पसंद आये हैं तो एक लाइक ज़रूर करना और मेरे चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करना भूलिएगा मत प्लीज थैंक यू झाल हेख सिर्व थैंक लोगी और नहीं हो ऊचैनल प्लीज भी झाल हैं तो सब्सक्राइब कर दूंगी और आध रहातो थैंक प्लैगलों बना प्लीज और मेरे वाल दो श्कतम पिला आये हैं तो सब्सक्राइब कर देचाब